ये टोपिक आपको एक्जाम में 20 मार्क्स में पूछा जाता है हम लोगों को डिफेरेंस में फीचर्स में मैनर में हैंगिंग का मैनर जो रहता है वो यूजवली सोसाइडल होता है बट हॉमिसाइडल और एक्सिदेंटल भी हो सकता है इन सेकेंड वन इस सलाइवा पर यहां पर यहां पर यह प्रॉप के ऊपर आप यह ओंदरनीत माक्स में आपको ड्राय न पर कापको माक्स मिलेगा नइक्स्ट वन बचल सब्सक्राइब्स नेक मसल्स आपको यहां नेकस्ब्स इन्जूरी मिलेगी sixth one is neck नेक में हापको stress and elongated neck आपको मिलेगा then larynx and trachea larynx and trachea में alla पे injury of fracture काफी rarely मिलता है in case of hanging then next one is bleeding bleeding में आपको from nose and mouth and ear से Kayla काफी less commonly bleeding के stress मिलता है sign of expect India आपको less prominent मिलता है so in case of hanging पे मेनर माथ मेलेगा ब Mayor Sc primeira चौ हांट देख्योस क माश्या उपनाइग्स अजल खुर मेंगा र 제대로 साहिं सनौ आपको इंग डरीको mêsिया हि और Amnit माथ महांड चेह को द्रेजजिंगूस से जबी आपका रहेगा वो आपको horizontal ligature marks रहेगा, continue रहेगा, at or below the level of the thyroid cartilage, so यहाँ पर thyroid cartilage में hanging में क्या हो रहा था, hanging में यहाँ पर at the above the level of thyroid cartilage हो रहा था, और यहाँ पर, at or below the level of thyroid cartilage, then after that, tissue underneath marks यहाँ पर bruised मिलेगा, after that, fifth one is, neck muscle, यहाँ पर commonly neck muscle injured मिलेगी, then neck यहाँ पर not streaked, not elongated मिलेगा, नेच्ट वान इज लेरंगें त्रेक्या इन्जूरी फ्रेक्चर्स मोर कमन जो को स्पाइन पॉइंग्स पूइंट आपको अपको अगर आपको एक्जाम में हैंगिंग और इस्ट्रेंगूलेशन पूछा जाता हैं तो फाप वहां पिसफेरेंस हैं the difference between fresh water drowning एन sea avater drowning ये आपको एक्जा में 5 मार्क्स में question पूछ जाता है जो water धोडर्य के अंदर जो features आपको मिलता है वो घोता है chaipotonic features मिलेगा थानल एका hypertonic मिलेगा hypotonic化 फ्रेश वाटर, सी वाटर में, हाइपर टॉनिक, देन, चैंजेस इन दी ब्लेड, आपको फ्रेश वाटर ड्राउनिंग में, चैंजेस मिलेगा ब्लेड के इनदा तो, हीमो डाइलूशन, हाइपो नेट्रेमिया, हाइपो कलसेमिया, और डिक्रीजड इन क्लोराइड्स, यह आपको सारे फिचर्स मिलेंगे, आपको फ्रेश वाटर ड्राउनिंग में, और सी वाटर ड्राउनिंग में, आपको मिलेगा, हीमो कॉंसेंट्रेशन, हाइपर नेट्रेमिया, और इंक्रीजड व्लेट्स impacted of the आपके में पर do not return shape marks edema रहेगा आपके आपके next one is next difference is difference between burn and skull यह आपको exam में 5 marks में question पुछ रहता है यहां पर features में causes skull का mainly cause रहता है moist heat रहता है so burn का mainly cause रहता है dry heat रहता है then clothes skull में आपको clothes आपको जले हुआ नहीं मिलेंगे not burn but maybe wet आपको मिलेगे but in case of burn में 7 evidence of burn site यहां पर site आपको मिलेगी injury occurs at and below of application of the causative agent जहां पर अपने बोडी को पर अगर आपने application apply किया है तो at the level at and below the level आपको इस पर scarled मिलेगा और injury occurred at the above at the side of application causative agent burn में आपको यहां पर जहां पर application आपके बोडी को पर apply और उसके उपर आपको यहां पर trace मिलेगा बन का skin skin में आपको erythema of blisterds मिलेगा यहां पर skin में आपको red superficial burn मिलेगा ceux dessa till dni लेगा up आपे अपसेंट रहेगा, स्काल्ड में प्रेजेंट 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 रहेगा, स्काल्ड में जाता है the next one is difference between fresh water drowning and sea water drowning आपको 5 marks में पूचा जाएगा then next one is difference between hanging and strangulation या आपको 20 marks और 5 marks में पूरा question पूचा जाता है ओक्यै तैंक यू